हेलो एवरीवन, मैं सुप्रिया सोनालिका Political science के इस क्लास में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज का जो हमारा क्लास है वो स्पेशली यूजी सेमेस्टर सेकंड के स्टूडेंट्स के लिए है और आज मैं यूजी सेमेस्टर सेकंड के आ, का जो paper-4 है, C-4 paper का जो नाम है, कोड है C-4, और इस पेपर का में जो सिलेबस है उसका उसका डिस्कशन मैं आपके साथ करूंगी कि आपके पेपर का नाम क्या है और उस पेपर के अंतर्गत आपको कौन-कौन से टॉपिक्स को पढ़ना है। तो जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि दो जो आपका सेकेंड सेमेस्टर है इसमें भी आपको दो पेपर्स Political science के पढ़ने होंगे, जो भी ऑनर्स के स्टूडेंट्स होंगे Political science के, और उसका कोड C3 जो था और C-4 है। तो C-4 जो है या उसको paper-4 भी आप कह सकते हैं। तो C-4 जो पेपर है उसका नाम है Indian Government & politics, Hindi में उसको कहेंगे भारतीय शासन और, और राजनीति। बहुत ही इम्पॉर्टेंट पेपर है और चूँकि यह हमारे भारत, हमारे देश के संविधान और उसकी जो विशेषताएं हैं और जो सरकार के अंग हैं या जितने भी जो स्ट्रक्चर हैं गवर्नमेंट के, उन सब की जानकारी देती है। इसलिए चूँकि ये यूजी के कोर्स में है तो यूजी के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही, साथ ही साथ ये हर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए भी बहुत ही इम्पोर्टेंट ये टॉपिक है। तो आप लोग इसको ध्यान से सुनिए, इस सिलेबस को लिखिए और लिखने के बाद से जैसे जैसे वन बाय वन ये टॉपिक्स आपके कंप्लीट कराते जाएंगे उसको पढ़ने और समझने की कोशिश कीजिए। तो इस टॉपिक में paper-4 जिसका नाम Indian Government & politics है, भारतीय शासन और राजनीति के अंतर्गत जो पहला टॉपिक हमें पढ़ना है वो टॉपिक है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन और इसके अंतर्गत देखना है salient feature and the concept of basic structure. मतलब कि जो भारतीय संविधान है उसको पढ़ना है, संविधान क्या है उसको जानना है, किसी भी देश का संविधान क्या होता है उसको समझना है। उसके बाद संविधान के जो साइलेंट फीचर होते हैं, विशेषताएं होती हैं, मुख्य विशेषताएं होती हैं, उसको समझना है। और जो जो संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर है, जो बना हुआ है, स्ट्रक्चर जो है, वैचारिक जो आधार है संविधान का, वो क्या है, इसको हम लोग समझेंगे, जानेंगे। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि संविधान किसी भी देश की शासन व्यवस्था को चलाने वाले वह नियम और कानूनों का एक क्या होता है, संग्रह होता है, जिसमें उस देश की शासन व्यवस्थाएं, उसमें देश की सारे स्ट्रक्चर्स, सारी शक्तियाँ जो है वो लिखी हुई रहती हैं, लिख लिख दी गई रहती हैं कि किसको क्या पावर्स हैं, उनके फंक्शंस हैं उसके, ये सभी जो है वो लिखित होती हैं। तो और उसकी विशेषताएं क्या हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं बहुत ही डिटेल्स रूप डिटेल्स में हमको इस पेपर के अंतर्गत जो है वो इस टॉपिक में हम लोग पढ़ेंगे जब हम इसका अध्ययन करेंगे अपने नेक्स्ट क्लास में। दूसरा जो हमारा महत्वपूर्ण टॉपिक इसके में पढ़ना है वो है फंडामेंटल राइट्स, और इसी के अंतर्गत हमें फंडामेंटल राइट्स के अंतर्गत ही ड्यूटीज़, फंडामेंटल ड्यूटीज़ को भी देखना है और directive principle of state policy, मतलब इस जो सेकेंड टॉपिक है इसके अंतर्गत हमें तीन टॉपिक्स पढ़ने हैं। पहला जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो है फंडामेंटल राइट्स, हिंदी में उसको बोलेंगे मौलिक अधिकार, जो संविधान के भाग तीन में जिनका वर्णन किया गया है। और जो दूसरा जो महत्वपूर्ण टॉपिक है वो है आपके जो फंडामेंटल ड्यूटीज़, मतलब मूल कर्तव्य हमारे क्या हैं उनकी चर्चा करेंगे। जो हमारे ग्यारह कर्तव्य दिए गए हैं वो किस अनुच्छेद के द्वारा, प्रारंभ में तो हमारे संविधान में नहीं थे, कहाँ से उसको लिए गए, कब जोड़े गए, वो मूल कर्तव्य हमारे क्या हैं, उन सब का अध्ययन करेंगे। और इसके पहले पार्ट थ्री में जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपके जो छः फंडामेंटल राइट्स हैं उनका अध्ययन हम लोग काफ़ी डिटेल्स में करेंगे। और जो तीसरा टॉपिक है directive principles of state policy, जो है राज्य के नीति निर्देशक तत्व, इनका भी अध्ययन जो है जो पार्ट फोर में कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट फोर में दिया गया है, तो उनका भी अध्ययन हम लोग देखेंगे कि क्या गाइडलाइंस स्टेट्स के लिए दिए गए हैं इस के अंतर्गत और उसको कैसे फुलफिल किया जाता है। तो इन सारी चीज़ों की जो चर्चा है वो हम लोग अपने सेकंड टॉपिक इस पेपर के paper-4 के सेकंड टॉपिक में हम लोग करेंगे। इसके बाद जो तीसरा टॉपिक इसमें हम लोग को पढ़ना है वो है यूनियन एग्जीक्यूटिव, मतलब संघीय कार्यपालिका जिसको हिंदी में कहते हैं। और संघीय कार्यपालिका के अंतर्गत हमें तीन दो चीज़ों को पढ़ना है, प्रेसिडेंट मतलब राष्ट्रपति और दूसरा प्रधानमंत्री। अब इनका चुनाव कैसे होता है, उनकी इनके पावर एंड फंक्शंस क्या हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा इनको दिए गए हैं, तो इनका चुनाव, इनकी प्रक्रिया, मतलब इनकी संरचना और प्रक्रिया, दोनों चीज़ों का अध्ययन जो है हम लोग इसमें डिटेल्स में इस संघीय कार्यपालिका के अंतर्गत, इस टॉपिक के अंतर्गत हम लोग करेंगे। जो अगला टॉपिक हमारा दिया गया है वो है यूनियन लेजिस्लेचर, हिंदी में जिसको कहेंगे संघीय विधायिका या विधानपालिका। तो इसके संघीय जो विधायिका है इसके अंतर्गत हम लोग देखेंगे लोकसभा और राज्यसभा, जो हमारे पार्लियामेंट के दो जो दो हाउसेस हैं, Lok Sabha upper house and lower house, जिसको लोकसभा और राज्यसभा कहते हैं, इसके भी जो स्ट्रक्चर हैं एंड फंक्शंस हैं, जो इसका इसकी संरचना है, इसकी प्रक्रिया है, किस तरह से होती है, इन सब की चर्चा जो है हम लोग अपने अलग-अलग दो सेपरेट अपने इसमें क्लासेस में करेंगे। उसके बाद हम लोग को देखना है स्टेट गवर्नमेंट के बारे में, मतलब जो राज्य की जो सरकार है या राज्य की जो शासन व्यवस्था है उसके अंतर्गत हम लोग को देखना है।
गवर्नर के बारे में पढ़ना है, राज्यपाल के बारे में और चीफ मिनिस्टर के बारे में। जिस तरह से हमने संघीय सरकार के अंतर्गत राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री का अध्ययन किया, उसी तरह हम लोग स्टेट गवर्नमेंट के अंतर्गत जो राज्यपाल हैं, गवर्नर हैं, उनके, उनकी चुनाव की प्रक्रिया क्या है, इलेक्शन प्रोसेस क्या होती है, साथ ही साथ उनके पावर एंड फंक्शंस क्या हैं, इनका अध्ययन करेंगे। और फिर चीफ मिनिस्टर जो है उनके, उनकी, उनका जो निर्वाचन है वो कैसे होता है, चुनाव कैसे होता है और उनके पावर एंड फंक्शंस क्या हैं, इन सब का अध्ययन जो है हम लोग इस टॉपिक के अंतर्गत हम लोग करेंगे। और इसके बाद जो अगला टॉपिक हमें पढ़ना है वो है supreme court and high courts. जो कोर्ट्स है, जो सरकार के तीन अंग जो हैं, हम लोग जानते हैं कि सरकार के तीन जो अंग हैं, जिसमें हम लोग लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी। तो जुडिशरी के अंतर्गत जो है हम लोग सुप्रीम कोर्ट जो है सर्वोच्च न्यायालय और हाई कोर्ट उच्च न्यायालय, इन दोनों का डिटेल्स में अध्ययन करेंगे। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का निर्वाचन कैसे होता है, उनका वर्क क्या है, उनको कितने अधिकार दिए गए हैं, उनके फंक्शंस क्या है, उनके उत्तर, उनके जो क्षेत्राधिकार क्या हैं, इन सब का अध्ययन जो है हम लोग डिटेल्स में इस टॉपिक के अंतर्गत हम लोग अपने क्लास में करेंगे। इसके बाद जो अगला और लास्ट टॉपिक जो इस पेपर में हमें पढ़ना है, Indian Government & politics के अंतर्गत जो लास्ट टॉपिक हमें पढ़ना है वो टॉपिक का नाम है amendment process of Indian constitution, जिसको हिंदी में कहेंगे भारतीय संविधान में संशोधन की प्रक्रिया। भारतीय संविधान जो है, किसी भी संविधान में संशोधन की जो प्रक्रिया है वो क्या है, और हम लोग को अपने संविधान, भारतीय संविधान में पढ़ना है जो आपका 368 है के अंतर्गत जो है दिया गया है, संवैधानिक प्रोसेस क्या है, संविधान में कुछ नए चीज़ें जोड़ने की जो प्रक्रिया होती है उसी को संशोधन की प्रक्रिया कहते हैं। और इस तरह से समय और ज़रूरत और परिस्थिति के अनुसार जो है जो है संविधान में नई चीज़ें जो जोड़ी जाती हैं तो इसी संशोधन की प्रक्रिया के माध्यम से ही जोड़ी जाती हैं। तो इसका हम लोग विस्तृत अध्ययन करेंगे कि किस तरह से जो है जो संविधान में संशोधन की प्रक्रिया हो सकती है, उसके प्रोसेस क्या है, कौन-कौन से तरीके हैं, कौन लोग उसमें भाग लेते हैं, वोटिंग राइट्स किनको होती है, इस तरह से हम लोग इसका डिटेल्स अध्ययन हम लोग इसके अंतर्गत करेंगे। तो ये था हमारा जो है Indian Government & politics का जो पेपर, paper-4 है, C-4, उसके अंतर्गत हमें इन सब टॉपिक्स के बारे में चर्चा करनी है। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट और इंटरेस्टिंग पेपर है, बहुत ही आसान इजी सा पेपर है और I hope आप लोगों को सभी को अच्छा लगेगा पढ़ने में भी।
और इसलिए घबराने की आवश्यकता नहीं है। वन बाय वन करके हम लोग अपने अकॉर्डिंग टू our syllabus हम लोग एक एक करके सारे टॉपिक्स को जो है वो कंप्लीट कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इन इसके लिए वीडियोस और क्लासेस तो मेरी होंगी ही, साथ ही साथ आप चाहें तो कुछ बुक भी खरीद सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और उस बुक में जैसे कि भारतीय शासन एवं राजनीति करके बुक आती है, पुखराज जैन की बुक आती है, आर ठाकुर की बुक आती है, जेसी जोहरी की बुक आती है, ओपी गावा की बुक आती है, आशीर्वादम की बुक आती है, फाड़िया की बुक आती है। तो इस तरह से बहुत सारे राइटर्स हैं, आ, इन लोगों की बुक आती है। तो आप कोई भी एक बेसिक बुक जो है वो ख़रीद सकते हैं, रख सकते हैं पढ़ने के लिए। और जो है ये आप आपका जो है क्लास में जो आपको पढ़ाई होगी या जो मेरी वीडियो अपलोड होगी उसके माध्यम से तो आपको ये सारे टॉपिक्स जो है वो कंप्लीट कराए जाएंगे ही। और जैसा कि मैंने आपको कहा कि ये यूजी के कोर्स में है, अंडर ग्रेजुएट जो बीए ऑनर्स या यूजी ऑनर्स जिसको बोलेंगे का जो Political science ऑनर्स है उन बच्चों के लिए ये, ये कोर्सेस है, ये क्लासेस है। और ऐसे ये टॉपिक जो है, अगर टॉपिक की बात करें, इंडिपेंडेंटली टॉपिक की बात करें, तो ये टॉपिक जो है सभी इसके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि हर इस, जो भी नागरिक है इंडिया का उसको पता होना चाहिए कि उसका देश, उसके देश के संविधान क्या है, उसके राइट्स क्या है, उसके ड्यूटीज़ क्या है, उसके बाद जो गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर क्या है, कैसे फंक्शन करती है गवर्नमेंट, काम कैसे होता है, चुनाव कैसे होता है, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट क्या है, कहीं भी जस्टिस जब हमारे साथ अन्याय होता है तो हम कैसे अपील कर सकते हैं, कैसे हम कोर्ट में जा सकते हैं। और संविधान में जो संशोधन जो बार बार होते हैं, जब हम सुनते हैं, जब भी संसद का सेशन चलता है या कोई नई कानून जुड़ती हैं तो वो प्रक्रिया आखिर कैसे होती है। तो ये ओवरऑल सबके लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, टॉपिक है और I hope आपको बहुत अच्छा लगेगा वो ये पढ़कर। तो आज का जो हमारा ये है आपको क्लियर हो गया होगा पेपर, पेपर का नाम जैसा कि मैंने बोला Indian government and politics paper-4। और इसके अंतर्गत हम लोगों में टॉपिक के बारे में भी मैंने आपको बताया। फर्स्ट टॉपिक में आपको इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के साइलेंट फीचर को देखना है और बेसिक स्ट्रक्चर को देखना है कॉन्स्टिट्यूशन के। उसके बाद fundamental rights, duty and directive principles को देखना है। यूनियन एग्जीक्यूटिव के रूप में हमें प्रेसिडेंट एंड प्राइम मिनिस्टर को पढ़ना है और यूनियन लेजिस्लेचर के रूप में हमें लोकसभा एंड राज्यसभा को पढ़ना है। स्टेट गवर्नमेंट के अंतर्गत हमें गवर्नर और सीएम चीफ मिनिस्टर को पढ़ना है, देखना है, उनके पावर फंक्शन को जानना है। और जुडिशरी के अंतर्गत supreme court and high courts का अध्ययन जो है हमें करना है, उसके पावर फंक्शन एंड स्ट्रक्चर सबका अध्ययन करना है। और लास्टली जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स हैं उसके बारे में हमें जानना है। तो ये था हमारा आज का क्लास। I hope आपको समझ में आया हो। अगले क्लास में हम नए टॉपिक के साथ बहुत जल्द हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए घर में रहें, सुरक्षित रहें, पढ़ते रहें। Thank you all of you.